हेलो गाइस, Yoga & Ayurved में मैं आपका पुनः स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज मैं एक फिर नई जड़ी बूटी लेके उपस्थित हूं। तो दोस्तों, आपने देखा होगा कि हिंदुत्व में एक पूजा के रूप में एक जो पौधा घर के बाहर लगा लेते हैं, इसमें छोटे छोटे पत्ते बारीक बारीक और कांटे होते हैं, जिसको हम सामी के नाम से भी जाते हैं, इसको कुछ लोग समी भी कहते हैं। तो अलग अलग नामों से इसको पुकारते हैं। तो दोस्तों, इसकी पूजा की जाती है। विजयदशमी के दिन सामी की वृक्ष की पूजा की जाती है। हवन के द्रव्यों में सामी की लकड़ी का प्रयोग किया जाता है, मगर अधिकांश लोग इसको केवल इतना ही पता है कि पूजा के रूप में प्रयोग किया जाता है, पर आपको पता नहीं कि इसको सामी का एक औषधीय पौधा है या पेड़ है। इसका हम इस्तेमाल बीमारियों की रोकथाम के लिए भी कर सकते हैं। ये कफ, पित्त, खांसी, बवासीर, दस्त आदि में सामी का फ़ायदा ले सकते हैं। ये रक्त पित्त, पेट की गड़बड़ी, सांसों की बीमारियां में बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये सामी का वृक्ष करीब 9 से 18 मीटर ऊंचा हो जाता है और ये हमेशा हरा रहता है। इसके वृक्ष में कांटे होते हैं। इसकी शाखाएं पतली और झुकी हुई होती हैं, भूरे रंग की होती हैं। इसकी छाल भूरे रंग की और फटी हुई खुद खुदरी सी होती है। आप देख लें, कुछ इस प्रकार ये होता है। और इसके जो पुष्प हैं वो थोड़े लाल या गुलाबी रंग के होते हैं, कुछ इस प्रकार। आप इसको देख लें, फिर पहचान लें, ये आपको हर घर के बाहर मिल जाता है। सामी का जो वनस्पतीय नाम है वो प्रोसोपिस है और इसको Hindi में छोंकर, सामी, खेचर या छिकुर कहते हैं। Sanskrit में सामी, सत्तुफला, शिवा, तुङ्गा, केशहत्री, शिवफला, लक्ष्मी। English में खेजरी प्लांट कहते हैं। Urdu में जाकड़ी या कंडी, उड़िया में सामी, सोमी, गुजराती में खींचड़ो या खमड़ी के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों, इस सामी को आप किस नाम से जानते हैं और इसका आप प्रयोग किस प्रकार करते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं। तो हम सामी के गुण दोषों की बात करें औषधीय, तो कुछ इस प्रकार हैं कि लोहे के बर्तन में गूलर के कच्चे फल को गाय के दूध के साथ घिस ले, इसे घी युक्त इसके पत्तों की धूप ले, इसे आंखों में लगने वाला जलन, दर्द, लालामी, पानी बहना आदि विकार ठीक हो जाते हैं। कंटकारी, दालचीनी, मुलैठी, ताम्रभस्म को बकरी के दूध के साथ पीस लें, इसे घी युक्त सामी तथा आंवले के पत्ते की धूप देकर आंखों में लगाएं, इससे आंखों की दर्द और सूजन ठीक हो जाती है। दस्त होने पर आप इसको बराबर मात्रा में अरलू और तिक्कुडू, अनार, कुटुज, सामी की छाल का चूर्ण करीब एक से चार ग्राम लें। इसे कंजी गुनगुना जल या मधु के साथ सेवन करें, इससे पेट से संबंधित रोगों में बहुत ही लाभ होता है और दस्त तुरंत रुक जाता है। पेचिश होने पर पीपली, सोंठ, सामी, बेल के वृक्षों के पत्ते, खिचड़ी और तेल सहित बनाएं। अनुपम पुआ या पेस्ट का सेवन करने से पेचिश में तुरंत लाभ होता है। बवासीर के मस्सों पर आप इसकी मालिश करते हैं। अर्कमूल तथा सामी के पत्तियों की धूप से आप धूपन करें तो आपके मस्सों में काफ़ी लाभ होता है। इसकी नई कोमल पत्तियों को पे, पेस्ट बनाकर एक से दो ग्राम की मात्रा में और इसके ही बराबर मात्रा में आप मिश्री मिला लेते हैं और इसका आप सेवन करते हैं तो आपकी जो खून की कमी है, एनीमिया है, वो दूर होती है। इसके पत्तों को पीसकर गुनगुना कर लें और इसे नाभि के नीचे लगाने से पेशाब जो रुक रुक के आती है, वो जलन के साथ आती है या दर्द के साथ आती है, उस समस्या में काफ़ी लाभ होता है। इसका एक दूसरा प्रयोग है 15 से 20 मिलीलीटर इन पत्तियों का रस जीरा का चूर्ण मिश्री मिला लें, इसे पीने से मूत्र संबंधी रोग ठीक होते हैं। डायबिटीज़ में आप इस सामी की करीब दो से चार ग्राम कोमल पत्तियों को 500 मिलीग्राम जीरा मिलाकर महीन पीस लें। इसे 200 ग्राम गाय के दूध में मिलाकर छान लें। उसमें एक ग्राम गुड़हल की जड़ का चूर्ण और चार ग्राम मिश्री मिलाकर पीने से डायबिटीज़ में बहुत लाभ होता है। अगर गर्भाशय से रक्त स्राव हो रहा है, ब्लीडिंग हो रही है, तब आप इन फूलों का चूर्ण एक से तीन ग्राम की मात्रा में शक्कर के साथ मिलाकर आप सेवन करते हैं तो आपका जो गर्भ से जो रक्त स्राव होता है वो रुक जाता है। गले की समस्या के लिए इस सामी मूली के बीज, सहजन के बीज, जौ या सरसों को कांजी में पीसकर पेस्ट बना ले। इसका पेस्ट करने से आपकी ग्रंथियां और गले के रोग में बहुत ही लाभ होता है। आपको अगर कि कोई कीट पतंगा जहरीला काट लेता है तो आप इस पत्तियों को पीसकर दही मिलाकर लेप करते हैं तो आपकी जलन या उसका दर्द में तुरंत ही आराम हो जाता है। बिच्छू के काटने पर आप इसके तने की छाल को पीसकर बिच्छू के डंक मारने वाले स्थान पर लगाते हैं तो आपको तुरंत लाभ हो जाता है। सांप काटने पर इसकी छाल को इसकी छाल और इसकी ही बराबर मात्रा में नीम की छाल और बरगद की छाल पीस लें और इसे सांप काटे पे आप लगाते हैं तो उसका दुष्प्रभाव में बहुत ही लाभ होता है।
तो गाइस, इस सामी के आप तने की छाल या फली पत्ते युग प्रयोग में ला सकते हैं। इस सामी का पूजा का, का ही नहीं, ये औषधीय प्लांट है, इसका हम औषधीय रूप से भी प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको हमें अगर सामी के बारे में कुछ पूछना है, आपको कुछ किसी प्रकार की शंका है, ये तो आप हमसे इस सामी के बारे में पूछ सकते हैं। और आपको हमारी वीडियो इसकी जानकारी अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हम कल फिर मिलेंगे एक नई जड़ी बूटी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।